21.3 वैश्वी करण विगत दो तीन दशकों से अधिकांश बहुराश्टी कम्पनिया विश्व में उन स्थानों की तलाश कर रही हैं जो उनके उत्पादन के लिए सस्ते हूं इन देशों में बहुराश्टी कम्पनियों के निवेश में व्रिद्धी हो रही हैं साथ ही विभिन देशों के बीच विदेशी वैपार में भी व्रिद्धी हो रही हैं विदेशी वैपार का एक बढ़ा भाग बहुराश्टी कम्पनियों द्वारा नियंत्रित हैं अधिक विदेशी वैपार और अधिक विदेशी निवेश के परिणाम सरूप विभिन देशों के बाजार और उत्पादनों में एकी करण हो रहा है विभिन देशों के बीच परसपर संबन्द और तीवर एकी करण की प्रक्रिया को ही वैश्वी करण कहा जाता है अधिक से अधिक वस्तुएं, सेवाएं, निवेश और प्रद्धोगीगी का आदान-प्रदान हो रहा है भारत में बढ़ते विदेशी वैपार से संबंधित, आयात एवं निर्यात के आंकडे रेखा चित्र द्वारा प्रदर्शित किये गये हैं 1999 और 2014 पंद्रा के बीच विदेशी वैपार कई गुना बढ़ गया है भारत ने वर्ष 1999 में कुल 33,150 करोड रुपे की सामागरी का निर्यात किया वर्ष 2014 में यह राशी बढ़कर 19,35,000 करोड रुपे हो गई अभी हमने वस्तों के आयात निर्यात के आकडे देखे सेवाओं के आयात निर्यात में भी तेजी से व्रद्धी हुई सेवाओं के निर्यात में भारत शिर्ष देशों में एक है सेवाओं का निर्यात सेवाओं के आयात से कहीं ज़्यादा है इस दोरान भारत में विदेशी निवेश भी कई गुना बढ़ा है